नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके पसंदीदा कार्यक्रम ek mulakat में। जैसा कि आप जानते हैं, हम आपकी मुलाकात हर बार एक नए मेहमान से कराते हैं और आज हमारे स्टूडियो में हमारे बीच जो खास शख्सियत मौजूद है वो है भारत की पहली महिला DIG of Indian coast guard Nupur Kulshreshtha ji. तो चलिए उनका स्वागत करते हैं। तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हमारे व्यूअर्स की ओर से कि आप फर्स्ट विमेन डीआईजी हैं इंडियन कोस्ट गार्ड में। ये अपने आप में ही बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो हम ये जानना चाहेंगे कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, आपकी जर्नी के बारे में सबसे पहले बात करते हैं।
तो अ, मेरा सिलेक्शन 1999 में हुआ था, जनवरी 99 में और मैंने ऑलमोस्ट 25 साल कंप्लीट कर लिए हैं सेवा में, भारतीय तटरक्षक की सेवा में और अ, मेरा प्रमोशन हुए भी ऑलमोस्ट 4 साल पूरे होने वाले हैं।
जी। जी, जी। जी। हम्म, हम्म।
और एक ही तरीका है सक्सेस का जो मुझे लगता है, वो है hard work, perseverance and working with total concentration.
हम्म, हम्म।
And अगर आप कभी भी अपॉर्चुनिटी ढूंढे ना, पर हर अवसर को अपॉर्चुनिटी माने, तो बस वही आपकी ग्रोथ का मंत्र है, ऐसा मुझे लगता है।
जी। जी, जी, जी। अ, अ, नूपुर जी, हम सब जानना चाहते हैं कि एक्चुअली में एक डीआईजी इंडियन कोस्ट गार्ड की क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, एक तटरक्षक की क्या रोल्स रिस्पॉन्स, क्या टास्क आप लोग परफॉर्म करते हैं और क्या चैलेंजेस आते हैं आपको आपकी इस ड्यूटी में?
जी। जी। अ, जैसे कि नेम सजेस्ट करता है इंडियन कोस्ट गार्ड, तो जो हमारे भारतीय भारत का जो तट है, उस पूरे तट की सुरक्षा इंडियन कोस्ट गार्ड के को निर्वाह करने की ज़िम्मेदारी दी गई है और यही करने के लिए भारतीय तटरक्षक का गठन किया गया था 1978 में।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, जी। जी।
और हम लोगों ने शुरुआत बहुत बेयर मिनिमम शिप्स से की थी।
जी।
आज हमारी वही शिप बहुत मल्टीफोल्ड हो गई है और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनीफोल्ड हो गई है।
जी।
That is all that I would want to say about it.
Hmm, hmm, hmm.
So Indian coast guard में एक जनरल ड्यूटी ब्रांच ब्रांच होती है और एक टेक्निकल ब्रांच होती है।
हम्म। जी।
मैं जनरल ड्यूटी में कार्यरत हूँ और जनरल ड्यूटी में विमेन एंट्री हूँ।
जी। जी।
तो विमेन एंट्री जब हम लोगों ने शुरुआत की थी 99 में, तो हम लोग को शिप्स पे नहीं भेजा जाता था एंड इसलिए हम लोग की हम लोग को जो ड्यूटीज़ दी गई थी वो थी एडमिनिस्ट्रेशन और लॉजिस्टिक्स और लेडीज़ को पायलट्स में भी इंडक्ट किया जा रहा था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
97 में हमारी लेडी पायलट्स भी इंडक्ट हुई थी, बट शिप्स पे लेडीज़ को नहीं डाला जा रहा था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
So as a logistic officer मेरा काम होता है कि जब कोई जहाज़ सेलिंग पे जाता है तो उसको पूरी तरह से स्टॉक अप करना पड़ता है।
hmm, hmm.
तो उसके लिए जो खरीद फ़रोख्त करनी पड़ती है हर तरह की, चाहे वो राशन हो, चाहे वो उनकी यूनिफॉर्म्स हो, चाहे वो उनका एम्यूनिशन हो, चाहे वो फ्यूल हो, पानी हो, तो हर चीज़ को हमें स्टॉक अप करने के लिए हमारे जो स्टेशंस होते हैं, जो पूरे कोस्ट पे जो हमारे स्टेशंस हैं, right now we have around 42 stations, तो उन 42 स्टेशंस में हमारा स्टॉकिंग अप रहता है, जो कि शिप्स को
जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। hmm. हम्म, हम्म। हम्म।
हुँ, हुँ।
धीरे-धीरे स्टॉक देते रहते हैं। तो लॉजिस्टिक ऑफिसर का काम होता है कि प्रोक्योरमेंट करना और शिप्स को स्टॉक अप करना।
जी। हुँ।
अ, सिर्फ शिप्स का ही नहीं बल्कि स्टेशंस में भी जो जैसे गाड़ियाँ हैं, शिप्स को हम गाड़ियाँ देते हैं, वो सब एक लॉजिस्टिक ऑफिसर की ड्यूटीज़ में आता है।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, जी।
ये मेरा काम था।
हुँ, हुँ।
एंड इसमें चैलेंजेस मैंने जब हम लोग ने शुरुआत की थी तो लेडीज़ बहुत कम थी।
जी। जी।
हम लोग टोटल नाइनटीन नाइन से लेके टू थाउज़ेंड एट तक we were only fourteen और fifteen lady officers in the entire Indian Coast Guard.
हुँ। hmm. okay. hmm. हुँ।
उसके बाद शॉर्ट सर्विस कमीशन स्टार्ट हुआ, जब लेडीज़ को uh, हम लोग परमानेंट ड्यूटी के लिए आए हैं, जो हम लोग साठ साल तक काम कर सकते हैं।
जी। जी।
बट जो short service commission lady officers हैं, वो पहले आठ साल के लिए आती हैं, फिर उनको दस साल का एक्सटेंशन मिलता है और फिर चौदह साल, और चौदह साल के बाद उन्हें कोस्ट गार्ड छोड़ देते हैं वो लोग।
जी, जी। जी।
सो uh, फिर धीरे धीरे नियुक्ति शुरू हुई और ज़्यादा से ज़्यादा लेडीज़ ने ज्वाइन कर लिया। तो जब हमने शुरुआत की थी तो लेडीज़ बहुत कम होती थी और uh, जो एक एनवायरनमेंट है जहाँ से हमने लर्निंग की है, हम मैं बोल सकती हूँ कि हमने कंधे से कंधा मिला के अपने मेल काउंटर पार्ट्स के साथ काम सीखा है और उन्होंने ही हमें ट्रेनिंग दी और उसी ट्रेनिंग की वजह से हम आगे बढ़ते गए और एक फैमिली की तरह we live and we grow with each other.
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, एक कोलैबोरेशन में ये काम आप लोग कर रहे हैं।
जी, एक कोलैबोरेशन और टीम वर्क में हम काम करते हैं।
जी, जी, जी। तो क्या अ, वैल्यूज़ की हम अगर बात करें तो ये इतना चैलेंजिंग जॉब है, तो क्या वैल्यूज़ और सिद्धांत को आप लेकर के चलते हैं इस जॉब में अपने साथ?
जी। जी। सबसे पहले तो जब हम यूनिफ़ॉर्म पहनते हैं तो हम अपने आप में एक प्राइड फ़ील करते हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सो, वो और और जब हमारे साथ एक ऐसा एम जुड़ा होता है कि हम एक अपनी कंट्री के लिए काम कर रहे हैं, कंट्री की नेशनल सिक्योरिटी के लिए काम कर रहे हैं, तो अपने आप में आप बहुत गौरवान्वित फ़ील करते हो और मैं भी वो प्राइड फ़ील करती हूँ हमेशा।
बिल्कुल। बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी।
और इसी प्राइड को लेकर हम वही हमारा जोश होता है आगे काम करने के लिए।
हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, जी। बिल्कुल आपने नारी शक्ति की एक मिसाल कायम की है।
जी।
तो आप जो हमारे भारतवर्ष में इतनी महिलाएँ हैं, उन लोगों को आप क्या एक मैसेज देना चाहेंगी जो अपनी फ़ील्ड में इस शिखर तक पहुँचना चाहते हैं, उनके लिए एक मैसेज?
जी। अ, सबसे ज़्यादा जो मुझे फ़ील होता है कि learning should never stop and ladies should always feel that हम किसी भी पॉइंट पे ये ना फ़ील करें कि हमें uh, अब सब कुछ आ चुका है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
वो अल्टीमेट मोमेंट कभी भी नहीं आएगा एंड आपको हमेशा अपने आप को ग्रो करते रहना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे-जैसे वक्त बदल रहा है, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, हमें भी अपने आप को गियर अप करना पड़ेगा और टेक्नोलॉजी के साथ हमें आगे बढ़ना है एंड ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करते रहें।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल।
हमेशा कोई नया सब्जेक्ट, कोई नई चीज़ लर्न करने की अ, अंदर से एक चाह होनी चाहिए और that is very important.
जी। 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 हाँ, एक लर्निंग एबिलिटी हमेशा अपने अंदर होनी चाहिए कि न
हमेशा रहनी चाहिए और कोई भी चीज़ जो आपको अच्छी लगे उसको तुरंत उसको धारण करने की चीज़ हमारे अंदर होनी चाहिए कि हम हम इसको फिर से हम भी इसको अपने अंदर एक्सेप्ट कर सकें।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, जी। इतनी चुनौतीपूर्ण जो आपकी यात्रा है और आपका ये जो जॉब है, तो इसमें आप क्या मानते हैं कि स्पिरिचुअलिटी को भी हमें एडिशन एक करना चाहिए?
जैसे कि स्पिरिचुअलिटी वर्ड है वो शायद स्पिरिट से ही आया है और हम सबके अंदर वो स्पिरिट है।
बिल्कुल।
तो अगर हमारे अंदर स्पिरिट है तो स्पिरिचुअलिटी होना भी स्वाभाविक है।
हुँ।
हम लोग जो ढूंढ रहे हैं वो अपने अंदर ही हमें मिलनी है और अगर एक बार हमें मिल जाए तो हमारे जो गोल्स हैं जिनको हम डिसाइड करते हैं उसको पाना बहुत ईजी हो जाता है।
जी। हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी।
तो जो सेल्फ लर्निंग है, I think that is spirituality और जब हम उसको ढूंढ लेते हैं तो हमारे गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स काफ़ी क्लियर हो जाते हैं।
hmm, hmm. हुँ। हुँ। जी, जी, जी। तो नूपुर जी, जैसे आप brahmakumaris के हेडक्वार्टर में आए हैं, तो आपको यहाँ के जो वातावरण है, जो एनवायरनमेंट है, यहाँ पर आपको आकर लगा कि आपकी जो स्पिरिट है वो और गियर अप हो गई है या और चार्ज आप अपने आप को महसूस कर रहे हैं?
जी। बहुत ज़्यादा।
जी, जी।
इनफैक्ट जब हम यहाँ पे आए तो ये मेरा first experience with the Brahma Kumari centre.
hmm, hmm, hmm. जी।
दो एक फरीदाबाद में सेंटर है, वहाँ पे मैं एक आपकी पहली सोल्जर से मिली और उन्होंने मुझे इतना प्रभावित किया कि मैं अ, मेरा बहुत मन किया कि मैं इसको और जानूँ और फिर उन्होंने ही मुझे बहुत मोटिवेट किया that we must come here and we came here and यहाँ पे आके ऐसा लगा कि शायद अभी तक हमारे को बहुत कुछ बाकी है जो हमने सीखा नहीं है लाइफ में और बहुत सारी अभी भी कहीं ना कहीं गैप्स हैं और वो गैप्स हम भर सकते हैं अगर हम इस बात को फॉलो कर सकें तो।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ। जी। ji, ji. हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी। और आपने जो यहाँ पे कॉन्फ्रेंस अटेंड करी सर्विस एंड सिक्योरिटी विंग में, इस कॉन्फ्रेंस में आपने क्या सीखा और आप ऐसी कौन-सी अच्छी बात आपको यहाँ पर लगी जो आप अपने साथ लेकर जाएँगे?
जी।
क्योंकि आपने कहा कि हमें अपने आप को फिल अप करना है, वो जो गैप है, तो वो कौन-सा गैप है और आप उसको कैसे फिल अप करेंगे?
जी।
यहाँ की कोई ऐसी बात आपने जो जानी हो?
जो एक सिद्धांत है जिस पे शायद हमारी भारत पूरा भारतवर्ष भी उस पे विश्वास करता है और वो है वसुधैव कुटुम्बकम, the whole world is a family.
जी, जी। बिल्कुल। One family.
And वो वही सिद्धांत यहाँ का शायद आधार है जो मुझे समझ आया कि हम सब एक हैं और हम सबको एक दूसरे को डेवलप करने के लिए हेल्प करना है।
हुँ, हुँ। जी, जी। बिल्कुल।
और यहाँ के हर जो यहाँ के हेल्प करते हैं जो लोग यहाँ पे जो एसोसिएटेड हैं यहाँ से, उन सब के अंदर यही एक क्वालिटी है कि सब एक दूसरे को हेल्प करना चाहते हैं, सब एक दूसरे को इवॉल्व करना चाहते हैं और डेवलप करना चाहते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी। जी। जी, जी।
And that is what I felt that यहाँ पे उस वसुधैव कुटुम्बकम का पूरा का पूरा जो सार है वो यहाँ पे है, तो वही मनाया जा रहा है, उस प्रिंसिपल को सबसे ज़्यादा फॉलो किया जा रहा है यहाँ पर।
हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ। जी, जी। जी, जी, जी।
और वही मैं साथ लेके जाना चाहती हूँ कि शायद मेरे में और आप में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, हम सब एक ही हैं, बस किसी के कोई गैप्स हैं वो हम एक दूसरे के साथ भर सकते हैं।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी, बिल्कुल, बहुत सुंदर।
जी।
और जैसे आप यहाँ का आपने इंफ्रास्ट्रक्चर भी देखा है, इतना सारे कैंपस को आपने विज़िट किया है और यहाँ का रूटीन भी आपने देखा है।
जी। जी, जी।
आपको यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ के लोगों से मिलकर क्या लग रहा है कि अ, यहाँ का जो रूटीन है और बाहर भी आप काफ़ी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशंस में विज़िट किया होगा, तो क्या डिफरेंस है brahmakumaris में और बाकी ऑर्गेनाइजेशंस में?
जी। ये एक सेल्फ गाइडेड इंस्टीट्यूशन है।
जी।
यहाँ पे कोई किसी को बोल नहीं रहा है कि ये करो, ऐसा मत करो, ऐसा करो। हम कहीं भी जाते हैं तो लोग हमें जनरली नियंत्रण में रखने की कोशिश करते हैं और वो एक हमारी ऊपर एक जब भी कोई मॉनिटर खड़ा होता है तो हमारा बिहेवियर थोड़ा-सा ऑल्टर हो जाता है, हम थोड़े से इरिटेटेड फील करते हैं।
जी। जी। हुँ, हुँ।
पर एक ऐसी जगह जहाँ पे हमें कोई नियंत्रण में नहीं रख रहा है, हम अपने आप में खुद फील कर रहे हैं कि हमें नियंत्रण खुद को करना है सो, वो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि सब लोग अपना काम खुद कर रहे हैं, कहीं भी कोई चीज़ की कमी नहीं पड़ती है, सब चीज़ें ऑटोमेटिकली बहुत ऑर्गेनाइज़ वे में चल रही हैं और ऐसा लग ही नहीं रहा है कि शायद इसको कोई देख भी रहा है इस पूरे प्रोग्राम को।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ।
बट अगर देखा जाए तो हर हर चीज़ अगर ऊपर से देखा जाए तो लग रहा है बस ऑटो में चल रहा है, भगवान चला रहे हैं सिस्टम को।
हुँ। भगवान चला रहे हैं, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
तो ये सिस्टम आप मानती हैं कि इसे कोई ह्यूमन नहीं स स्वयं स अ, परमात्मा है, सुप्रीम कोई ऊपर से इसे चैनलाइज़ कर रहा है, कोई इसे चला रहा है।
जी। मुझे ऐसा लग रहा है कि हर इंसान के अंदर एक बहुत ही अच्छी-सी ऊर्जा है। वो ऊर्जा जो शायद वो यहाँ जो मेडिटेशन प्रैक्टिस करते हैं राजयोग, उन सबसे सबने अपने आप को इतना ऊर्जावान बना दिया है कि वही जो ईश्वर की अगर ऊर्जा कहीं पे है तो वो शायद यहाँ पर है और उसी ऊर्जा से सब लोग काम कर रहे हैं, खुश रहते हैं।
जी, जी। हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। जी।
Everybody is having a happy face which is very infectious.
hmm, hmm, hmm.
सबको ऐसा देख के लगता है कि हमें भी शायद ऐसा ही रहना चाहिए हमेशा।
जी। जी, जी, जी।
जी।
तो मैम आपका जो जॉब है उसमें आपको काफ़ी सारी कठिनाइयाँ आती होंगी, तो उस समय आप कैसे अपने आप को चार्ज रखती हैं या कैसे आप अपने आप को वो स्पिरिचुअलिटी को यूज़ करके अपने इनर स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं और फिर आप उसे अपने अ, जॉब में या ड्यूटी में आप उसे कैसे यूज़ करते हैं?
अगर कोई प्रॉब्लम है तो इसका मतलब वो सॉल्व हो सकती है।
बिल्कुल।
अगर वो प्रॉब्लम से भी बड़ी है तो then there are challenges.
हुँ।
और मुझे ऐसा लगता है ज़्यादातर हमारे आम तौर की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स ही आती हैं जो आराम से हम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि वो प्रॉब्लम्स हम ही लोगों के किसी ना किसी कार्य में आती हैं जो हमने खुद से क्रिएट की होती है और उसको हम सॉल्व कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
Solutions are there, we have to look for them. तो अगर आप अपने मन को शांत रखें और अ, उसी में आप सॉल्यूशन ढूंढें तो बहुत आसानी से वो सॉल्यूशन मिल जाता है।
बिल्कुल।
पर आप हमेशा अगर हम उत्तेजित रहें और सोचने की कोशिश करें कि इसकी तो प्रॉब्लम बहुत बड़ी आ गई है, इसको सॉल्व कैसे किया जाए, तो उस समय सॉल्यूशन नहीं मिलता है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
सॉल्यूशन हमेशा शांत वातावरण में ही मिलेगा और जब आप अपने मन को शांत कर देंगे तो प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल जाता है।
जी, जी।
और जैसे मुझे कभी लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं तो थोड़ी देर अपने आप को मैं शांत करती हूँ और देखती हूँ कि सॉल्यूशन क्या होगा और बहुत जल्दी मल्टीपल सॉल्यूशंस आ जाते हैं एंड कोई ना कोई एक सॉल्यूशन क्लिक कर जाता है।
हुँ, हुँ। हाँ। जी, जी। जी, जी, जी।
जी।
बिल्कुल, एक पॉज़िटिव एटीट्यूड रखना बहुत ज़रूरी है।
जी, बहुत ज़रूरी है।
आप एक मदर भी हैं, एक वाइफ़ भी हैं, तो आप अपना पर्सनल और प्रोफ़ेशनल लाइफ़ को कैसे बैलेंस कर रहे हैं?
जी।
क्योंकि एक महिलाओं के लिए ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि घर भी देखना है और जॉब भी इतनी आपकी इम्पोर्टेंट है, तो आप कैसे उसे बैलेंस करती हैं?
जी। एक्चुअली मेरी थोड़ी-सी इसमें ओपिनियन अलग है।
हुँ, जी।
मुझे ऐसा लगता है कि अकेले तो कोई इंसान कोई भी काम नहीं कर पाता।
जी, बिल्कुल।
तो पूरी सोसाइटी है वो साथ में लगी हुई है हमारे, जो हम महसूस नहीं कर पाते हैं।
हुँ, हुँ।
जब हम घर से निकलते हैं तो एक घर में एक हमारी डोमेस्टिक हेल्प है, वो पूरा हेल्प करती हैं घर में, उनकी वजह से शायद मेरा घर चलता रहता है।
जी, जी। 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 जी, जी।
जब मैं अ, मेरे बच्चे पढ़ने जाते हैं तो टीचर्स वहाँ सँभाल रही हैं बच्चों को, बच्चे घर आते हैं तो बस वाला उसको सँभाल रहा होता है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
और इसी तरह से मैं ऑफ़िस में जाती हूँ तो मेरे सहयोग के लिए इतने लोग होते हैं। तो हमें लगता है कि हम अकेले काम कर रहे हैं, but actually the whole society is joining hands and making my family go ahead.
हुँ, हुँ। ji. बिल्कुल।
मैं मेरी अपने हस्बैंड हैं जो बहुत हेल्पफुल हैं, मेरे अपनी फैमिली, मेरे पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव थे। तो मुझे ऐसा लगता नहीं है कि मैं अकेले कुछ करती हूँ। अकेले अगर मैं कर रही हूँ तो मुझे नहीं लगता ये सही एटीट्यूड होगा। मेरे ख्याल से पूरी सोसाइटी हेल्प कर रही है कि मेरा घर ठीक से चल रहा है।
तो मैम आप अ, हमारे व्यूअर्स को, brahmakumaris के सभी भाई-बहनों को क्या एक मैसेज देंगी अपनी ओर से?
सबसे पहला मैसेज तो ये है कि अ, हमको कभी एक दूसरे को कंपेयर नहीं करना चाहिए।
जी।
लेडीज़ को कभी भी मेल्स के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए।
तो मैम आप हमारे व्यूअर्स को, ऑडियंस को और जनरली सोसाइटी में जो लेडीज़ हैं, उनके लिए क्या एक आप ऐसा मैसेज देंगे अपनी ओर से?
मैं लेडीज़ को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि अपने आप को हमेशा अपग्रेडेड रखें।
जी।
जैसे जैसे वातावरण चेंज हो रहा है, एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, हम सबको ज़रूरी है कि अपने आप को रिचार्ज करते रहें by the process of learning.
हुँ। हुँ, हुँ। जी।
वो process of learning could be spiritual learning also and academic learning also, because हमें दोनों क्षेत्रों में अपने आप को ऊर्जावान रखना है।
हुँ।
और दूसरी बात जो मैं ज़्यादातर लेडीज़ को बोलती हूँ कि अपने आप को कभी भी मेल से कंपेयर मत करें, क्योंकि उनका एक अलग डोमेन है, हमारा डोमेन अलग है।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
अगर उनके पास भगवान की दी हुई काफ़ी बायोलॉजिकल पावर है, तो आपके पास आंतरिक शक्ति बहुत ज़्यादा है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
और क्योंकि एक नारी जो है वो शक्ति का खुद स्वरूप होती है, तो जिस जब भगवान के पास भी राधा जी छोड़ के चली गई थी कृष्ण भगवान को, तो उन्होंने भी वो श्रीहीन हो गए थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप एक शक्ति बन के रहें और आप मान लें कि आपकी शक्ति के बिना ये संसार नहीं चल सकता, और अपने आप को हमेशा इसी बात से ऊर्जावान रखते रहें।
जी। हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। तो मैम जैसे आपने विमेन एम्पावरमेंट की बात की, तो आपने कहा कि हमें अपने अंदर की शक्ति को उजागर करना है। तो कौन-सी एक ऐसी पावर है जो आपको लगा कि जो आपको इस जर्नी में पूरी लाइफ आपको हेल्प की, उस वो शक्ति के बारे में आप अगर कुछ बता सकें?
मुझे ऐसा लगता है कि जो विमेन है उनके अंदर क्रिएशन की शक्ति होती है, वो किसी चीज़ को भी क्रिएट कर सकती है और ये बहुत बड़ी भगवान ने एक हमें जो पावर है वो दे रखी है और उसी के बेसिस पे हम सोच सकते हैं कि हम किसी भी प्रॉब्लम का हल ढूंढ सकते हैं, हम कहीं पे भी कोई नई चीज़ क्रिएट कर सकते हैं।
जी, बिल्कुल। जी। जी।
तो वो क्रिएशन की शक्ति जो है, प्रोक्रिएशन की शक्ति, क्रिएशन की शक्ति हमारे पास है, जो कि बहुत बड़ी शक्ति है।
हुँ, हुँ, हुँ। बहुत इम्पोर्टेंट है। एक शब्द में आप ये बताइए कि आप यहाँ से क्या एक ऐसी बात अपने साथ लेकर जाएँगे?
मैंने यहाँ से सीखा है कि अगर हम अगर हमें कोई भी चीज़ करनी है जीवन में तो वो टीम वर्क से हो सकती है और हम अगर हमारे पास कोई गैप्स हैं तो हमारे वो गैप्स हमारा टीम मेंबर फिल कर सकता है और अगर टीम मेंबर में कोई गैप है तो हम उसको फिल अप कर सकते हैं।
बिल्कुल।
हम सबको एक दूसरे को डेवलप करना है और उसी के साथ हम आगे बढ़ सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कोई किसी से महान नहीं है, कोई किसी से छोटा नहीं है, सब एक बराबर है और सबको एक दूसरे के गैप्स फिल अप करके एक दूसरे को एम्पावर करना है।
जी, जी। Thank you so much ma'am, आप यहाँ आए और आपने अपना वैल्यूएबल टाइम हमें दिया।
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much. Om Shanti. तो दोस्तों ये थी पहली महिला डीआईजी Nupur Kulshreshtha जी, जो कि एक महिला शक्ति की मिसाल है। हम उम्मीद करते हैं आपको इनके जाबाज हौसले और इनके अनुभव बहुत ही लाभान्वित किए होंगे। अब अगली बार भी हम आपकी मुलाकात ऐसी ही किसी खास शख्सियत से करवाएंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।